Hello my dear friends, कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है आप सभी लोगों का rpsc adda के यूट्यूब चैनल पर। And this side doctor Rajat Khandelwal, मैं आप सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं स्वागत करता हूं उन सभी विद्यार्थियों का जो हरियाणा से हैं और जो तैयारी कर रहे हैं pgt commerce की, जिनको बनना है इस बार फर्स्ट ग्रेड लेक्चरार और जो पढ़ाना चाहते हैं स्कूल के अंदर इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ वाले विद्यार्थियों को, उन सभी विद्यार्थियों का मेरा बहुत बहुत सम्मान है, उन सभी विद्यार्थियों का मेरी तरफ से बहुत बहुत स्वागत है। गाइस, आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि आज की जो हमारी क्लास है ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है उन विद्यार्थियों के लिए जो हरियाणा से है और pgt commerce की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि मैं आप लोगों का जो संपूर्ण सिलेबस है अकाउंटेंसी का, उसके चैप्टर वाइज आप लोगों को MCQs करा रहा हूं। पर लेकिन इस क्लास को अच्छी तरीके से समझने के लिए, इस क्लास की शुरुआत करने से पहले मैं आप सभी लोगों को कुछ जानकारी देना चाहता हूं और वो जानकारी आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो सबसे पहले मैं आप सभी स्टूडेंट्स को मेरे बारे में कुछ बताता हूं, एक छोटा सा इंट्रो मैं आपको मेरे बारे में देना चाहूंगा। My self doctor Rajat Khandelwal, और मैंने कंप्लीट किया है एमकॉम, साथ में मैंने करी है पीएचडी, वो भी कॉमर्स के अंदर। थर्टीन प्लस मेरा टीचिंग एक्सपीरियंस है और अब तक मैं एक लाख से भी ज्यादा विद्यार्थियों को ऑनलाइन और ऑफलाइन मिलाकर पढ़ा चुका हूं। अगर आप लोग हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो उसके लिए आपको दो बातों का बेहद ध्यान रखना है। बात नंबर एक, जिस चैनल पर अभी आप हो, जिस चैनल पर अभी आप क्लास देख रहे हो, उस चैनल को भगवान का नाम लेकर सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए। उसका रीजन ये है कि rpsc adda पूरे भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कॉमर्स के क्षेत्र में जितनी भी सरकारी वैकेंसी निकलती है उसकी प्रिपरेशन कराता है। तो ये चैनल सब्सक्राइब करने में आपको एक परसेंट भी नुकसान नहीं होगा, ये मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं। सेकंड बात मैं आपको बताना चाहूंगा और वो ये है कि अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन करें। अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करेंगे तो उससे आपको क्या बेनिफिट मिलने वाला है, उससे आपको बेनिफिट ये मिलेगा कि जो क्लास हम लोग यहाँ पर लेते हैं ना, उसका लिंक हम आपको टेलीग्राम पर देते हैं। इसके अलावा जिस PDF का मैं इस्तेमाल करता हूं वो PDF आप लोगों को टेलीग्राम पर मिलती है। और इसके साथ साथ और इसके साथ साथ कोई महत्वपूर्ण सूचना अगर हमको आपको देनी है तो उसके लिए भी हमारे पास आपके साथ जुड़े रहने का एक ही माध्यम है, वो है टेलीग्राम ग्रुप। इसी के साथ हम लोग आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात ये भी बताना चाहते हैं कि अगर आप लोगों ने देखो मन तो बना लिया, सर मन बना लिया है कि हमको तैयारी करनी है और हमको तो भाई सरकारी नौकरी को हासिल करना है, कंफ्यूज है सर कहां से प्रिपरेशन करें, कौन हमको हमारे सारे कंटेंट को प्रोवाइड करवाएगा, कौन हमें हमारे चैप्टर्स के बाद में MCQs देगा, कौन हमको नोट्स देगा, कौन हमको क्लासेस देगा, कैस कौन है ऐसा प्लेटफॉर्म, कोई है क्या? बिल्कुल है, rpsc adda.
rpsc adda ने अपनी एप्लीकेशन पर आप लोगों के लिए एक स्पेसिफिक कोर्स बनाया है जिसके अंदर आपको कंप्लीट सिलेबस हम कराएंगे, इंग्लिश और हिंदी माध्यम में आपको नोट्स देंगे, इंग्लिश और हिंदी माध्यम में आपको क्वेश्चन बैंक देंगे, वो भी विद आंसर। और इसके साथ साथ आपको ये जो कोर्स मिलने वाला है ना, ये बहुत ही रीजनेबल प्राइस पे मिलने वाला है, जो कि है वन फोर डबल नाइन। नया साल है और न्यू प्रिपरेशन ईयर है, इसकी जो मेन लागत है वो थ्री ट्रिपल नाइन है, पर लेकिन अभी आप लोगों को हैवी डिस्काउंटेड रेट पे मिल रहा है और इसका कीमत आपको अदा करनी है वन फोर डबल नाइन। तो आज ही आप अपना मोबाइल उठाएं, वन फोर डबल नाइन में कोर्स ले और अपने सपनों को पूरा करने के लिए पहली सीढ़ी को स्टार्ट कर दे। इसी के साथ मैं आपको एक लास्ट बात और बोलना चाहूंगा, चिंता मत करो, क्वेश्चन भी कराऊंगा, पर कुछ बातें होती है जो कहनी पड़ती है और हमारे पास में कहने के लिए एक ही माध्यम है, वो है यूट्यूब। तो लास्ट एंड फाइनल बात मैं ये बोलना चाह रहा हूं, आप में से कई ऐसे विद्यार्थी होंगे जिन लोगों को अकाउंट्स आती है, जिन लोगों को हो सकता है बिजनेस आती हो, जिन लोगों को हो सकता है इकोनॉमिक्स आता है, उनको डिटेल नहीं करनी, उन्हें तो केवल प्रैक्टिस करनी है। उनको प्रैक्टिस करने के लिए क्वेश्चंस चाहिए, तो उसके लिए भी आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हम है ना आपके साथ, कहा था ना मैंने, हम हैं आपके साथ। हम लोगों ने क्या किया है, chapter wise, subject wise question series तैयार करी है। अगर आप लोगों को अकाउंट्स के थाउजेंड से भी अधिक एमसीक्यूज चाहिए तो आप हमारा ये वाला कोर्स परचेस कर लो, इसमें केवल क्वेश्चन से क्वेश्चन मिलेंगे। और ये कोर्स मात्र और मात्र बताऊं कितने रुपए का है, एक डेयरी मिल्क की कीमत के बराबर, जो कि है निन्यानवे रुपए में। नाइनटी नाइन रुपीस के अंदर आपको थाउजेंड से भी ज्यादा सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चंस मिलने वाले हैं और इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको कहीं पर भी नहीं मिलने वाली है। तो है ना बहुत काम की बात। चलिए गाइस, तो करते हैं हम लोग हमारी आज की इस क्लास की शुरुआत और मैं आपको कराऊंगा आज हमारे इस चैप्टर के एमसीक्यूज। तैयार रहिएगा और हाँ, साथ के साथ कमेंट करते रहिएगा, क्योंकि टू वे कम्युनिकेशन होगा ना तो पढ़ाने और पढ़ने का मजा ही कुछ और होता है। तो करते हैं हम स्टार्ट आज की इस क्लास को। Final account without adjustment के क्वेश्चंस मैं आपको कराऊंगा। क्वेश्चन करने का, करवाने का मजा और आनंद तभी आएगा जब आप लोग क्या करेंगे, hand to hand in questions के आंसर देंगे, हाथों हाथ क्वेश्चन के रिप्लाई करेंगे, कमेंट में मुझे आप आंसर देते रहेंगे, तो जाकर मुझे पढ़ाने का भी मजा आएगा और आपको पढ़ने का भी मजा आएगा। तो पहला प्रश्न, पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने स्क्रीन पर ये रहा। तो फर्स्ट क्वेश्चन आप सभी लोग देखेंगे कि current liabilities are such obligation which are to be which are to be satisfy. Current liabilities एक तरीके से वो लाइबिलिटी होती है जिसको हमें पे करना होता है विद इन अ वन ईयर, मतलब एक साल के भीतर, या with in a two year मतलब दो सालों के भीतर, या विद इन अ थ्री ईयर मतलब तीन सालों के भीतर, या विद इन अ फोर ईयर मतलब चार सालों के भीतर।
आप लोगों से पूछा जा रहा है कि करंट लायबिलिटी एक ऐसी लायबिलिटी है जिसका हमको भुगतान करना पड़ता है, बताओ कितने सालों के अंदर। तो इसका जो उत्तर आएगा वो ऑप्शन ए आएगा, विद इन वन ईयर। अपने को एक सालों के अंदर इसका भुगतान करना होता है, एक वर्ष के अंदर अंदर हम इसका पेमेंट कर देते हैं। तो मैं क्या बोल रहा हूँ, current liabilities are such obligation which are to be satisfy. Current liability वो लायबिलिटी होती है जिसका भुगतान हमको करना होता है विद इन वन ईयर, मतलब एक साल के अंदर अंदर। अगला प्रश्न अगर आप देखेंगे तो computers owned by a firm are classify. अगर मान लो किसी फर्म के पास में कंप्यूटर है तो उसे आप क्या मानेंगे, उसे हम क्या बोलेंगे बताइए? हम उसको टेंजिबल एसेट्स बोलेंगे या हम उसे करंट एसेट्स बोलेंगे या अपन उसको लिक्विड एसेट्स बोलेंगे या अपन उसको इंटेंजिबल एसेट्स बोलेंगे। आपसे पूछा जा रहा है कि अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन के पास में कंप्यूटर है तो उसे क्या बोला जाएगा? क्या आप उसको आ, मूर्त संपत्ति बोलेंगे या आप इसको चालू संपत्ति बोलेंगे या आप इसको त्वरित संपत्ति बोलेंगे या आप इसको अमूर्त संपत्ति बोलेंगे? इसका जवाब मुझे चाहिए। तो गाइस आपको पता होना चाहिए कि जो कंप्यूटर होता है ना, कंप्यूटर वो हमारे ना फिक्स असेट्स होते हैं। कंप्यूटर अपनी बिजनेस के लिए कौन से असेट्स माने जाते हैं? सर कंप्यूटर को हम बोलते हैं फिक्स असेट, और फिक्स असेट के अंदर भी ये होते हैं टेंजिबल फिक्स असेट। बच्चों कंप्यूटर जो होते हैं वो क्या होते हैं? फिक्स्ड असेट्स होता है। कंप्यूटर को टेंजिबल फिक्स्ड असेट्स के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही आंसर होगा, कंप्यूटर अपना टेंजिबल फिक्स असेट्स कहलाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर, loss on sale of an old car is debited to. Loss on sale of an old car is debited to. हमने कार को सेल किया, सेल करने पे लॉस हुआ, ऐसे लॉस को किस खाते में दिखाया जाएगा? Option A PNL account, option B car account, option C depreciation account, option D trading account. अगर अपन किसको सेल कर रहे हैं जी? सर हम कार को सेल कर रहे हैं। बहुत बढ़िया, कार को सेल करके क्या हो गया साहब? कार को सेल करके लॉस हो गया। लॉस हुआ तो किस खाते में डालोगे? लॉस हुआ तो अपन उसको डालेंगे पीएनएल अकाउंट में। लॉस होगा तो अपन इसको लाभ हानि खाते में लिखेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में अपन इसको शो करेंगे। तो इसका जो सही आंसर आएगा ना वो आएगा option A profit and loss account. इस पे आपको ताला लगाना होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि सेल्स आर इक्वल टू, आप लोगों से पूछा है कि यहाँ पे सेल्स किसके बराबर है, यहाँ पर विक्रय किसके बराबर है, ये आप लोगों से पूछा है कि sales are equal to. Option A cost of goods sold में जीपी जोड़ दोगे तो क्या सेल आ जाएगा, या फिर कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में अगर ग्रॉस प्रॉफिट माइनस कर देंगे तो सेल आ जाएगा, या फिर ग्रॉस प्रॉफिट में cost of goods sold minus करोगे तो सेल आएगा, या फिर परचेज में ग्रॉस प्रॉफिट जोड़ेंगे तो सेल आएगा। तो आप लोगों से पूछा है सेल कब आएगा, तो देखो सिंपल सी बात है, अगर किसी प्रोडक्ट की लागत अगर आपको सौ रुपए गिवन है और उसको आपने बेचा और बेच के आपको ग्रॉस मार्जिन बीस रुपए का मिल गया, तो इसका मतलब वो माल आपने कितने में बेचा होगा? तो सर वो माल अपने एक सौ बीस रुपए में बेचा होगा। गाइस एक सौ बीस रुपए कब आएगा? कॉस्ट में जीपी जोड़ दो आप, कॉस्ट प्राइस में ग्रॉस प्रॉफिट को ऐड कर दो, तो कॉस्ट प्राइस कितनी है सौ, ग्रॉस प्रॉफिट कितना है 20, दोनों को अगर आप प्लस करोगे तो 120 आएगा और 120 अपना बिल्कुल सही आंसर होगा। तो यहाँ पे cost of goods sold plus कर देंगे ग्रॉस प्रॉफिट। तो जब अपन बेचे गए माल की लागत में सकल लाभ को जोड़ देते हैं तो अपने पास में जो अमाउंट आता है उसे अपन विक्रय कहते हैं, उसे अपन सेल्स कहते हैं। और यहाँ इस प्रश्न में आप लोगों से बोला गया है कि सेल्स किसे कहेंगे, तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में अगर आप लोग ग्रॉस प्रॉफिट को जोड़ देते हो और उसके बाद आपके पास में जो अमाउंट आता है हम उस अमाउंट को सेल्स कहेंगे। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर, income tax paid by a sole trader, income tax paid by a sole trader is a show. बताओ बच्चों, इनकम टैक्स पे किया एक प्रोपराइटर ने, एकाकी व्यापारी ने, तो उसे आप कहां दिखाओगे? On the debit side of trading account, trading account में दिखाओगे, on the debit side of PNL account, PNL account में दिखाओगे, या as deduction from capital in the balance sheet, मतलब बैलेंस शीट में कैपिटल में माइनस करके दिखाओगे, या addition to capital in the balance sheet, या फिर बैलेंस शीट में कैपिटल में ऐड करके दिखाओगे। ये आप लोगों से पूछा है। क्वेश्चन समझ में आया क्या? Income tax paid by a sole trader, income tax pay किया है एक एकाकी व्यापारी ने, तो एकाकी व्यापारी अगर इनकम टैक्स का पेमेंट करेगा तो आप इसको कहां प्रदर्शित करेंगे, कहां शो करेंगे, ये आप लोगों से पूछा है। तो मुझे बताओ, अगर इनकम टैक्स का पेमेंट होता है ना गाइस, तो उसकी एंट्री पता है क्या होती है? अगर अपन इनकम टैक्स का पेमेंट करेंगे तो एंट्री होती है, हम ड्राइंग अकाउंट को डेबिट करेंगे और साथ में बैंक अकाउंट करेंगे credit. Okay, drawing account debit to bank account, clear. और ये जो ड्राइंग अकाउंट है ना, हम इसको ट्रांसफर करेंगे कैपिटल में, एडजस्ट करेंगे। भाई ड्राइंग के बैलेंस को कैपिटल में ट्रांसफर किया जाता है, और जब ड्राइंग के बैलेंस को कैपिटल में ट्रांसफर किया जाता है तो अपनी एंट्री पास हो जाएगी capital account debit to drawing. तो गाइस जब भी इनकम टैक्स का पेमेंट अगर अपन ने किया तो इसको पूंजी में से घटाया जाता है, कैपिटल में से माइनस किया जाता है। तो अगर आप इनकम टैक्स का पेमेंट करेंगे तो आप इसको किस में से माइनस कर दोगे, कैपिटल में से माइनस कर दोगे। तो इसका जो सही आंसर आएगा ना वो क्या आएगा, option C, as deduction from capital in the balance sheet, मतलब बैलेंस शीट में कैपिटल में से माइनस करके दिखाया जाता है किसे, ड्राइंग को। अगर अपन ने ड्राइंग करी है तो उसको बैलेंस शीट के अंदर जो कैपिटल होती है कैपिटल में से माइनस करके दिखाया जाता है। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने स्क्रीन पर कि गुडविल इज अ, गुडविल तुम कौन हो, गुडविल फिक्टिशियस असेट है या टेंजिबल असेट है या इंटेंजिबल असेट है या करंट असेट्स है। बोलिए साहब कौन है गुडविल, क्या है गुडविल? तो यहां पे अगर आप देखें तो गुडविल हमारी दोस्तों इनटेंजिबल असेट है। हम गुडविल को अमूर्त संपत्ति के नाम से जानते हैं और ये हमारी स्थायी संपत्ति होती है। तो यहां मैं लिखूंगा कि गुडविल कौन है, सब गुडविल इंटेंजिबल असेट है। अगला क्वेश्चन अगर आप लोग देखते हैं तो ये रहा, return inward in the trial balance is deducted from. Return inward का मतलब होता है guys sales return. Trial balance के अंदर अगर आपको सेल्स रिटर्न गिवन है तो उसे कहां दिखाएंगे, ये आप लोगों से पूछा है। तो सेल्स रिटर्न को सेल्स में से एडजस्ट करके दिखाया जाता है। जो सेल्स रिटर्न होता है ना, हम उसको किसमें से एडजस्ट करते हैं? सेल्स में से एडजस्ट करते हैं। तो इसका जो आंसर आएगा वो आ जाएगा सेल्स। समझिए आप गाइस, मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, सेल्स आपको दे रखी होगी साहब, बिल्कुल, और इसमें से आपको क्या माइनस करना होगा सर? इसमें से हमको सेल्स रिटर्न को माइनस करना होगा। और जब जब सेल्स में से सेल्स रिटर्न माइनस होता है तो अपने पास में क्या बच जाता है सर? हमारे पास में से ने, हमारे पास नेट सेल्स बच जाती है। बोलो इतना आपको समझ में आ गया? तो जो सेल्स आपको गिवन होगी इसमें से आपको सेल्स रिटर्न को माइनस करना होगा। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर, financial statements include, financial statement में किन किन को शामिल करेंगे? फाइनेंशियल स्टेटमेंट में किन किन को इंक्लूड करेंगे? Option A trial balance, option B trading and PNL account, option C balance sheet, option D trading and PNL and balance sheet. बोलिए बच्चों, किसी ऑर्गेनाइजेशन का अगर कोई फाइनेंशियल स्टेटमेंट है तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में आप किन किन को शामिल करोगे? फाइनेंशियल स्टेटमेंट में किन किन को शामिल किया जाता है? तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में सर ट्रेडिंग अकाउंट आता है, पीएनएल अकाउंट आता है और बैलेंस शीट आती है, इन तीनों को शामिल किया जाता है। तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन डी होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा कि which type of expense show in trading account. Guys इनमें से ऐसा कौन सा खर्चा है जिसे अपन ट्रेडिंग अकाउंट में शो करेंगे? इनमें से ऐसा कौन सा एक्सपेंस है जिसको अपन ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर दिखाएंगे? तो ट्रेडिंग अकाउंट में आपको पता है सारे डायरेक्ट एक्सपेंस आते हैं, कोई सा भी इनडायरेक्ट एक्सपेंस ट्रेडिंग अकाउंट में नहीं आएगा दोस्तों। ट्रेडिंग अकाउंट में केवल और केवल डायरेक्ट एक्सपेंस आता है। ऑप्शन ए डायरेक्ट एक्सपेंस हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। कुछ क्वेश्चन तो ऐसे होते हैं गाइस कि ना आपको ना उसका जब आप ऑप्शंस पढ़ेंगे ना तो क्वेश्चन को शर्म आ जाएगी, ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं। और जब कोई ऐसे क्वेश्चन होते हैं ना जिनका ऑप्शन पढ़ने की जरूरत नहीं है, हमारे मुंह पे उसका आंसर है और जो आंसर हमारे मुंह पे है वही ऑप्शन के अंदर है, तो ये मान के चलना कि वो क्वेश्चन गलत नहीं होगा, वो क्वेश्चन आपका हंड्रेड परसेंट सही होगा। और बस हमको ऐसी ही प्रैक्टिस और ऐसा ही कॉन्फिडेंस अपने अंदर लेके आना है। एमसीक्यू में पूरा गेम गाइस कॉन्फिडेंस का है। अगर आप कॉन्फिडेंट रहे और आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हुए तो दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं हरा सकती, ये मेरी गारंटी है। और एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा कि आ, किसने सही कहा है कि गाय पाल लो, भेड़ पाल लो, कुत्ता पाल लो, पर लेकिन कभी गलत फहमी मत पालो। तो आपको है ना ये गलत फहमी नहीं होनी चाहिए। क्या गलतफहमी कि सर हम लोग है ना केवल और केवल क्या कर रहे हैं, वन लाइनर्स पढ़ रहे हैं, शॉर्टकट्स देख रहे हैं और हमारा काम हो जाएगा। नहीं नहीं नहीं, गलतफहमी नहीं पालनी है, आपको कॉन्सेप्ट्स को पढ़ना है और उस कॉन्सेप्ट्स को पढ़ने के बाद आपको हर एक क्वेश्चन के आंसर्स देने हैं। मैं आप लोगों को एक इंफॉर्मेशन देना चाहूंगा, आप में से कोई विद्यार्थी एमपी मध्य प्रदेश, एमपी टेट, आपको पता है बहुत बड़ी वैकेंसी है, MP TET first grade commerce निकल चुका है, MP TET first grade economics निकल चुका है, हरियाणा में pgt commerce निकल चुका है, केंद्रीय विद्यालय संगठन में pgt commerce और केंद्रीय विद्यालय संगठन में पीजीटी इकोनॉमिक्स भी निकल चुका है।
अगर आप इनमें से किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने, कर रहे हैं और आप कंफ्यूज है, आपको ये पता नहीं चल पा रहा है कौन है हमको कोर्स कराने वाला, कहाँ हमको एक सारा, एक साथ सारा मैटर मिलेगा, कौन हमको सिस्टमेटिक कोर्स कराएगा, तो आपको घबराने की बात नहीं, क्योंकि संपूर्ण भारतवर्ष में एकमात्र ऐसा संस्थान है जिसका नाम rpsc adda है, जो कॉमर्स के क्षेत्र में सरकारी वैकेंसी की तैयारी करने वाले विद्यार्थी है उनके लिए खड़ा है। तो आपका कोई भी मित्र या आप में से कोई भी स्टूडेंट अगर इन सब एग्जाम में से किसी भी परीक्षा की अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो आप rpsc adda का कोर्स ले सकते हैं। हमारे यहाँ पे 15 से भी अधिक chartered accountant, company secretary, PhD holder और असिस्टेंट प्रोफेसर्स की टीम के द्वारा पढ़ाया जाता है। इसलिए हम बड़े गर्व से कहते हैं कि हमारे यहाँ हर विषय के विशेषज्ञ हैं। हमारे यहाँ पे कोई भी सब्जेक्ट टीचर जो है वो एक सब्जेक्ट टीचर एक सब्जेक्ट को ही पढ़ाता हुआ नजर आएगा। एक टीचर आपको 15 से 20 या 10-12 सब्जेक्ट जो बाकी के और अदर चैनल पे आपको देखने का मौका मिलेगा, वहां फिर भी देख पाओगे कि यार एक ही टीचर बहुत सारे सब्जेक्ट पढ़ा रहा है। पर लेकिन जो टीचर ऐसा कर रहे हैं ना, वो खुद के लिए बेस्ट कर रहे हैं, पर लेकिन वो बच्चों के साथ बहुत गलत कर रहे हैं। तो मेरी आप लोगों से गुजारिश है, विशेषज्ञ के पास पढ़िए। अगर आपकी मान लो हड्डी टूट जाती है तो आप दांतों के डॉक्टर के पास नहीं जाएंगे, जनरल फिजिशियन के पास नहीं जाएंगे, आप ऑर्थोपेडिक के पास जाएंगे। सही बात है कि नहीं है? अगर मान लो आपको हार्ट में प्रॉब्लम है तो आप सर्दी खांसी जुकाम के जो डॉक्टर्स होते हैं, जो दवाइयां देते हैं, वो हार्ट की समस्या को सॉल्व नहीं करेंगे, हार्ट स्पेशलिस्ट के पास जाएंगे। इसीलिए आप स्पेशलिस्ट से पढ़िए, क्योंकि ये परीक्षा आप लोगों के लिए करो और मरो का मैच है। हम तो आने वाले कई सालों तक पढ़ाते हुए नजर आएंगे, पर लेकिन आप आज जो ना, आज जो आप हो कल आपका वो नहीं होगा, क्योंकि आज आपकी भूमिका अलग है और कल आपकी भूमिका अलग है। तो अपने कल को बेहतर करने के लिए आप rpsc adda के साथ जुड़े और अपने कोर्स प्रिपेयर करें, तैयारी करें। जिंदगी के आनंद नहीं आए तो आप मुझे बताइएगा। इसी के बाद में अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा कि which, which statement show financial position of the business. इनमें से ऐसा कौन सा स्टेटमेंट है जो व्यापार की आर्थिक स्थिति को शो करता है? इनमें से ऐसा कौन सा स्टेटमेंट है जो व्यापार की आर्थिक स्थिति को शो करता है? Option A trading account, option B PNL account, option C balance sheet, option D trial balance. इनमें से ऐसा कौन सा हमारी, हमारा वित्तीय विवरण है जो वित्तीय स्थिति को प्रदर्शित करेगा, फाइनेंशियल पोजीशन को शो करेगा? तो इसका जो आंसर होगा वो बैलेंस शीट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आ, जिसको भी हमारा बैच परचेस करना है, जैसे दिनेश जी ने एक बोला कि सर मुझे बैच परचेस करना है, हेल्पलाइन नंबर आपको दे रखे हैं, आप आराम से हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करें। rpsc adda का ऐप डाउनलोड करें। आप सबसे पहले एप्लीकेशन डाउनलोड करो, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एप्लीकेशन का लिंक गिवन है, आपके पास आराम से कॉल आ जाएगा और अपनी सारी जानकारी आप जो प्राप्त करना चाहते हैं वो हमारी हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके प्राप्त कर सकते हैं।
Which of the following is correct? बच्चों इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? Which of the following statement is correct आपसे ये पूछा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट बराबर जो नेट प्रॉफिट होता है, इसमें नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस जोड़ दो और नॉन ऑपरेटिंग इनकम माइनस कर दो। अच्छा, नेट प्रॉफिट में जो अपन ने माइनस किया उसको प्लस कर दो और जो प्लस किया उसको माइनस कर दो, तो क्या ऑपरेटिंग प्रॉफिट आ जाएगा? बिल्कुल सही है। क्यों, मैं आपको समझाता हूँ बच्चों। ये जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट होता है ना, इसमें क्या होता है, नॉन ऑपरेटिंग इनकम जुड़ती है और जो नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस है वो माइनस होते हैं, तब जाके अपने पास में नेट प्रॉफिट आता है। अब नेट प्रॉफिट से ऑपरेटिंग प्रॉफिट पे आना है तो जो माइनस किया उसको प्लस करना है और जो प्लस किया उसको माइनस करना है। इसी कारण से नेट प्रॉफिट में नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस को जोड़ा है और नॉन ऑपरेटिंग इनकम को माइनस किया है, तब जाके अपने पास में ये आंसर बिल्कुल सही आंसर आ रहा है। Very good. Carriage outward is show in, carriage outward का मतलब समझते हैं आप क्या होता है? कैरीज आउटवर्ड, कैरीज आउटवर्ड का मतलब हम जब माल को किसी को बेचते हैं ना तो उसे घर पे डिलीवर करने के लिए हम लोग भाड़ा चुकाते हैं, उसे कैरीज आउटवर्ड कहते हैं। और ये जो कैरीज आउटवर्ड होता है ना, ये हमारा इनडायरेक्ट एक्सपेंस होता है और जो भी खर्चे हमारे इनडायरेक्ट एक्सपेंस होते हैं ना, उन्हें पीएनएल अकाउंट में दिखाया जाता है। तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा profit and loss account. Carriage outward को कहाँ शो करेंगे? कैरीज आउटवर्ड को पीएनएल अकाउंट, लाभ हानि खाते में शो किया जाएगा। बोलो किसे? कैरीज आउटवर्ड। अगला, expenditure incurred on a fixed asset which increase the earning capacity is accounted as, मतलब वो ऐसा कौन सा खर्चा है जिसको करने से हमारी अर्निंग कैपेसिटी बढ़ती है, लाभार्जन क्षमता बढ़ जाती है, ऐसे खर्चे को किस नाम से जाना जाता है? इनमें से ऐसा कौन सा खर्चा है जिसके करने से हमारे व्यापार की लाभार्जन क्षमता बढ़ेगी? बताओ हम इसको किस नाम से जानेंगे? तो सर हम इसको कैपिटल एक्सपेंडिचर के नाम से जानते हैं। ऐसा खर्चा जिससे अर्जन क्षमता बढ़ जाए, अर्निंग कैपेसिटी बढ़ जाए, उसे अपन कैपिटल एक्सपेंडिचर कहते हैं। Closing stock show inside the trial balance is, बच्चों क्लोजिंग स्टॉक ट्रायल बैलेंस के अंदर अगर शो हो रहा है, अगर क्लोजिंग स्टॉक ट्रायल बैलेंस के अंदर शो होता है दोस्तों, आपसे पूछा जा रहा है कहां दिखाओगे, तो ऐसा आइटम जो आपको ट्रायल बैलेंस के अंदर दिखता है उसे अपन फाइनेंशियल स्टेटमेंट में एक जगह दिखाते हैं। क्लोजिंग स्टॉक अपने लिए असेट है तो आप इसको अंतिम खातों में केवल एक जगह दिखाओगे, जिसको अपन कहते हैं प्यार से बैलेंस शीट, बैलेंस शीट में असेट साइड में। अगला प्रश्न आप लोगों के सामने ये रहा कि which of the following is not show in the balance sheet, इनमें से ऐसा कौन सा आइटम है जिसको आप बैलेंस शीट में नहीं दिखाओगे? ऑप्शन ए ओपनिंग स्टॉक को नहीं दिखाएंगे साहब, क्लोजिंग स्टॉक बैलेंस शीट में आता है, पेटेंट भी बैलेंस शीट में आते हैं, डेटर भी बैलेंस शीट में आते हैं, पर ओपनिंग स्टॉक बैलेंस शीट में नहीं आता। इसी कारण से ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, capital expenditure and revenue expenditure, क्या इन दोनों में अंतर है? इन दोनों में कोई अंतर नहीं है, इन दोनों में अंतर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, या फिर इन दोनों में बिल्कुल भी अंतर नहीं है। तो ऐसा नहीं है, दोनों में बहुत ज्यादा अंतर है।
एक वो खर्चा होता है जो हमारे व्यापार में केवल एक ही बार होता है और एक से अधिक वर्षों तक लाभ देता है, और एक वो खर्चा होता है जो हमारे व्यापार में हर साल होता है। हर साल लाभ प्राप्त करना है, हर साल खर्चा करना पड़ेगा। कैपिटल एक्सपेंडिचर को बैलेंस शीट में दिखाया जाता है और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को ट्रेडिंग अकाउंट और पीएनएल अकाउंट में दिखाया जाता है। तो दोनों में अपने आप में बहुत अंतर है। अगला कैपिटल रिसिप्ट और रेवेन्यू रिसिप्ट, ये भी दोनों में अपने आप में बहुत अंतर है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, पूंजीगत प्राप्ति और आयगत प्राप्ति, ये भी दोनों एक दूसरे से अलग है। पूंजीगत प्राप्ति वो प्राप्ति होती है जो व्यापार में बार बार नहीं होगी, जैसे कि व्यापार में पूंजी का विनियोजन करना, जैसे कि मान लो संपत्तियों का विक्रय करना, उससे अपन कौन सी प्राप्ति बोलते हैं साहब? उससे अपन पूंजीगत प्राप्ति बोलते हैं। आयगत प्राप्ति वो प्राप्ति होती है जो हमारे व्यापार में एवरी ईयर होती है, उससे अपन आयगत प्राप्ति बोलते हैं। जैसे कि माल का विक्रय करना, जैसे कि किराया प्राप्त करना, जैसे कि ब्याज प्राप्त करना, यह हमारे बिजनेस की वो प्राप्ति है जो बार बार होती है, हर साल होती है, उसे अपन रेवेन्यू रिसिप्ट कहते हैं। अगला एक revenue expenditure is transfer to guys, revenue expenditure को ट्रांसफर करते हैं ट्रेडिंग एंड पीएनएल। ट्रेडिंग में भी आ सकता है और पीएनएल भी आ सकता है, इसलिए ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न, revenue income is transfer to, revenue income भी वो इनकम होती है जो हमारे बिजनेस में एवरी ईयर होती है और इस इनकम को ट्रांसफर किया जाता है again trading account and PNL account के अंदर। रेवेन्यू इनकम में सबसे बड़ा एग्जांपल ले रहा हूं मैं सेल्स का। रेवेन्यू इनकम में एक और एग्जांपल ले रहा हूं मैं आपके सामने रेंट रिसीव का। ये एग्जांपल है सेल्स क्योंकि ट्रेडिंग में आ रहा है और रेंट रिसीव पीएनएल में आता है। समझ रहे हैं ना आप मेरी बात को दोस्तों। अगला प्रश्न, capital expenditure is included in, capital expenditure को कहां शो करोगे आप? सर कैपिटल एक्सपेंडिचर तो बैलेंस शीट के अंदर ही शो होते हैं। तो ये आपको मैंने बहुत अच्छी तरीके से सारे 20 क्वेश्चंस करा दिए। फीस अगर आपको मैं बताऊं तो टू ट्रिपल नाइन के हमारे यहाँ पे जितने भी कोर्सेज चल रहे हैं उनकी एक ही कीमत हम आपसे चार्ज कर रहे हैं, वो है वन फोर डबल नाइन। और केवल पीजीटी इकोनॉमिक्स का केवीएस का एक मात्र ऐसा कोर्स है जो टू ट्रिपल नाइन की वैल्यू वाला टू फोर डबल नाइन में मिल रहा है। तो अपना मोबाइल उठाओ, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, प्ले स्टोर पे जाकर आप एप्लीकेशन को है को डाउनलोड करो, हमारी हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करो और अगर आपका दिल कहता है ऑल इज वेल तो अपने मिशन को पूरा करने के लिए, अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए rpsc adda अपना हाथ पकड़वाने के लिए तैयार है। बस आपको पकड़ने की देरी है और साथ में मंजिल तक पहुंचने के लिए हम आपके साथ खड़े हैं। अगर आपके अंदर जोश है सरकारी नौकरी पाने का, सच कह रहा हूं हमारी पूरी टीम में जुनून है आपको गवर्नमेंट जॉब दिलाने का। इसलिए आज के लिए इतना ही। Thank you so much once again for watching this class. बहुत बहुत धन्यवाद। लास्ट में जाते जाते मैं दो पंक्तियां आपको बोलकर सुनाना चाहूंगा कि लिखने वाले अपनी तकदीर गाइस, लिखने वाले अपनी तकदीर टूटी ही कलम से भी लिख देते हैं। आप मेरी बात समझ रहे हो कि लिखने वाले अपनी तकदीर जो होती है वो टूटी हुई कलम से ही लिख देते हैं। तो अपने पास तो खैर पूरी की पूरी कलम आपके साथ में है। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद। सेशन पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मुझे भी मोटिवेट कीजिएगा। बाय बाय, धन्यवाद।